नमस्कार, quick India चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके फ़ोन में गूगल पे से नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, आपके गूगल पे पे कोई भी पैसा ट्रांसफ़र कर रहा है, यानी कि कोई भी पैसा भेज रहा है, उसका नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, उसका नोटिफिकेशन शो नहीं कर रहा है, तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में मोबाइल के डिस्प्ले को ऊपर से नीचे की ओर डाउन करना है। डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको यह चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में do not disturb का जो ऑप्शन होता है वो आपके फ़ोन में ऑफ है कि नहीं। अगर आपके फ़ोन में यहाँ से यह ऑन होगा तो यहाँ पर जो आपका गूगल पे का नोटिफिकेशन है वह नहीं आएगा या किसी भी ऐप का नोटिफिकेशन नहीं आएगा। तो यहाँ से आपको इसको ऑफ कर लेना है। उसके बाद अब आपको यहाँ पर सेकेंड तरीका क्या है कि अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में सबसे पहले आपको सेटिंग्स को ओपन करना है। तो चलिए सेटिंग्स को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको नीचे में एक नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे जाना है। जाने के बाद आपको इसमें गूगल पे यानी कि जी पे को ढूंढ लेना है। ढूंढने के बाद आपको यहाँ से यह चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में यहाँ पर जो यह ऑन का ऑप्शन है यह ऑन है कि नहीं। कभी-कभी होता क्या है कि यहाँ पर से ऑफ रहता है, जिसके कारण यहाँ से गूगल पे का नोटिफिकेशन नहीं आता है। तो सिंपल आपको यहाँ से इसको ऑन रखना है। उसके बाद आपके फ़ोन पे जो भी गूगल पे पे आपके पैसा ट्रांसफ़र करेगा तो उसका नोटिफिकेशन आएगा। तो यहाँ से आपको इसको ऑन कर देना है और जो भी नोटिफिकेशन गूगल पे का होगा वो आपके डिस्प्ले पे शो करेगा। तो यहाँ से आपको इसको ऑन करना है। और यहाँ पर आपको एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में गूगल पे पे थोड़ा देर दबा के रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नीचे में एक परमिशंस का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको जो भी परमिशन है यहाँ से सारे परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। यहाँ पर एसएमएस का परमिशन, यहाँ पर जो भी परमिशन है यहाँ से आपको बारी बारी से यहाँ पर इस तरह से आपको यहाँ से अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद यहाँ से आपको बैक करना है। उसके बाद आपको नीचे में एक स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पर एक जो आपको चेस का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ से आपको क्लियर चेस कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ से हम क्लियर चेस किए हुए हैं, तो यहाँ से यहाँ पर मेरा सही है। यहाँ पर आपको क्लियर डाटा नहीं करना है, नहीं तो आपका जो गूगल पे से आपका अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा। तो यहाँ से चलिए बैक करते हैं। इतना करने के बाद आपके फ़ोन पे जो गूगल पे का नोटिफिकेशन नहीं आ रहा था, गूगल पे का नोटिफिकेशन नहीं शो कर रहा था, कोई भी पैसा सेंड कर रहा था उसका नोटिफिकेशन नहीं आ रहा था, तो उस प्रॉब्लम को आप इस तरह से ठीक कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।